तो कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और मज़े में होंगे। और आज है क्रिसमस, बज रहे हैं रात के ठीक दस और क्या हाल चल रहा है Crypto Market का, सारी अपडेट्स कवर करेंगे, क्या इंपॉर्टेंट अपडेट आ रही हैं। और आज क्रिसमस था तो कहीं ना कहीं bitcoin के अंदर इस क्रिसमस हमको कुछ भी हलचल होती हुई नहीं दिखी, तो ये क्रिसमस भी फीकी चली गई, ठीक है, क्योंकि पिछली क्रिसमस पे bitcoin काफ़ी अच्छा ऊपर चल रहा था और बियर रन में कहीं ना कहीं जो है बहुत ज़्यादा इम्पेक्ट पड़ता है और इस टाइम पे पड़ भी रहा है। और लास्ट के फाइव टू सिक्स डेज़ रह चुके हैं ट्वेंटी ट्वेंटी किसके टू के, ये जो बैड ईयर है उसको ख़त्म होने में अभी भी पाँच छः दिन बाकी हैं। तो ये लास्ट के पाँच छः दिन में क्या होता है मार्केट के अंदर ये देखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप देखोगे two hundred and forty three dollars पे चल रहा है अपना बी एन बी कॉइन, बीस हज़ार रुपये पे प्राइस है। bitcoin चल रहा है सिक्सटीन थाउजेंड एट हंड्रेड डॉलर पे, तेरह लाख नब्बे हज़ार के अराउंड जो है प्राइस bitcoin का है आज की डेट में। नेक्स्ट इथीरियम भी वहीं बारह सौ के लेवल पे बना हुआ है, बारह सौ ग्यारह, बारह सौ बारह इसी रेंज में इथीरियम भी चल रहा है। इसके अलावा अगर हम देखें बाकी ऑल्ट कॉइन्स में भी नमी देखने को मिल रही है bitcoin के साथ साथ, चाहे आप सोलाना देखेंगे, टी आर एक्स देखेंगे। और टी आर एक्स की जहाँ तक बात करते हैं, एक तरह से एक स्टेबल कॉइन ही बन चुका है ट्रॉन का ये टी आर एक्स कॉइन। इस टाइम पे बियर मार्केट के अंदर एक तरह से स्टेबल ही हो गया है। और अगर आप देखो रेयर कॉइन जो कल से पंप कर रहा है, अभी भी थर्टीन परसेंट ऊपर चल रहा है रेयर। तो ये हाल है अभी करंट मार्केट के। गेनर लिस्ट पे अगर चलें तो van W A N coin top leader बना हुआ है गेनर लिस्ट का, पंद्रह परसेंट ऊपर है रेयर, थर्टीन परसेंट फोर्थ, ट्वेल्व परसेंट, उसके बाद रे मूवर और सी टी एक्सी। नेक्स्ट हम बात करेंगे जो सबसे पहली अपडेट है वो आ रही है फोर्ब्स की तरफ से, crypto billionaire lost one hundred and sixteen billion dollar in twenty twenty two। मतलब दो हज़ार बाईस के अंदर क्रिप्टो बिलियनियर्स का कितना पैसा गया आप अंदाज़ा लगा सकते हो। एक सौ सोलह बिलियन डॉलर्स क्रिप्टो बिलियनियर्स ने अपना गंवा दिया, क्योंकि मार्केट बहुत ज़्यादा दो हज़ार बाईस में गिरी है। और इतने जो बिलियनियर बन चुके थे पिछले साल ट्वेंटी ट्वेंटी वन तक जब bitcoin ऊपर चल रहा था, वही मार्केट गिरने के साथ साथ यहाँ पे twenty twenty two and the ongoing bear market have seen a wave of unprecedented losses और bankruptcies and liquidations according to recent report by Forbes. और ये जो रिपोर्ट आई है वो फोर्ब्स की तरफ से आई है। And crypto billionaire lost a total of one hundred and sixteen billion dollar. एक तरह से दो हज़ार बाईस ने बिलियनियर्स को भी कहीं ना कहीं उनकी भी वेल्थ को भी जो है कम किया है।
और स्पेशली यहाँ पे जो बियर रन चल रहा है उसने मार्केट में बहुत ज़्यादा लोगों को पुअर किया है, इसमें कोई डाउट वाली बात नहीं है। मीन्स जिन जिनकी वेल्थ काफ़ी अच्छी खासी थी 2021 के एंड तक, वो आज बहुत अच्छी वेल्थ अपनी गंवा भी चुके हैं क्योंकि bitcoin बहुत नीचे आ चुका है। और कल को यही bitcoin अगर दो लाख डॉलर तीन लाख डॉलर जाता तो ये फिर से बिलियनियर की लिस्ट में टॉप के ऊपर होंगे, है ना। तो वही बात है, मार्केट ऊपर जाएगा तो फिर से बिलियनियर बन जाएंगे, नीचे आएगा तो थोड़ी सी वेल्थ में कमी आ जाएगी। नेक्स्ट हम बात करेंगे एक ऐसे डेटा के बारे में, मतलब मार्केट 2023 में कैसा रह सकता है, थोड़ा सा इसको समझने की कोशिश करेंगे। 2024 और 2025, ये जो अगले 2-3 साल हैं ये मार्केट के अंदर कहीं ना कहीं पैसा बनाने वाले साल हो सकते हैं, क्योंकि 2022 में तो पैसा गवाया है लोगों ने, पैसा गया है, लेकिन 2023 से शुरुआत हो सकती है पैसा बनाने की। बिल्कुल मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, चलते हैं डेटा के ऊपर। ये कुछ डेटा आप देखो यहाँ पे, और यहाँ पे हम थोड़ा इसको जूम कर लेते हैं। अगर आप देखो टाइम है ट्वेंटी ट्वेंटी, ट्वेंटी फोर्टीन से लेके 2022 तक का मार्केट का क्या हाल रहा है हर महीने का, और हर साल का भी आप देख सकते हो कि bitcoin ने कितना रिटर्न दिया है। तो अभी हम चल रहे हैं कहाँ पे, दिसंबर में चल रहे हैं। और अगर आप देखो यहाँ पे 2014 नीचे से शुरुआत करते हैं, 2014 में जब bitcoin ने रिटर्न दिया था वो बम्पर रिटर्न दिया था 568% का। उसके बाद का जो ईयर था 15 का, वो नेगेटिव में गया, 60% तक bitcoin के प्राइस गिरे उस टाइम पे। लेकिन अगर आप देखो उसके बाद के अगले 3 साल जो आए, जब 60% bitcoin 2015 में गिरा, 2016 अच्छा bitcoin चला, 17 अच्छा, और 18 तो और भी ज़बरदस्त था बुल रन वाला एक तरह से। मतलब अगर आप देखो बहुत अच्छा यहाँ पे जो है प्रॉफिट बना के दिया bitcoin ने। अगर हम यहाँ पे देखें तो 2017 का आप देखो यहाँ पे जो ईयर है ये है 2017 का, और 2018 की जहाँ तक हम बात करते हैं तो ये भी एक लाल निशान में बंद हुआ था। जी हाँ, 18 का वो ईयर था जब bitcoin 97% ऑफ हुआ, मतलब 97% तक bitcoin का प्राइस गिरा था 2018 के अंदर। अब आप खुद इमेजिन कर सकते हो वहाँ पे सेंटीमेंट कितने नेगेटिव रहे होंगे bitcoin को लेके। लेकिन 2019 फिर bitcoin उठा 86% ऊपर, 2020 173% और 76% bitcoin प्रॉफिट दिया 2021 के अंदर। मतलब आप इस, इस डेटा से एक चीज़ समझ सकते हो। देखो ये जो ईयर नेगेटिव गया उसके बाद के 3 साल पॉजिटिव रिटर्न दिए, फिर उसके बाद जो ये ईयर नेगेटिव गया, आप देखो 3 साल पॉजिटिव रिटर्न दे रहा है bitcoin, उसके बाद नेगेटिव में जा रहा है, उसके बाद फिर से 3 साल लगातार पॉजिटिव रिटर्न दिए, उसके बाद अब जो है हमने एक नेगेटिव ईयर देख लिया है। मतलब दिसंबर का भी यहाँ पे डेटा आ जाएगा जब ये 5-6 दिन बीतेंगे, तो 80% तक जो है bitcoin टूटा है इस ईयर, है ना।
तो ये भी एक लाल निशान में बंद हो चुका है, जिस तरह ये ईयर बंद हुए थे। और इसके बाद के जो ईयर आने वाले हैं वो अपना टाइम होने वाला है, जैसे कि 2024 में शुरुआत हो सकती है और bitcoin एक अच्छी रिलीफ रैली हमको दिखा सकता है। फिर दो हज़ार जो 2023 है उसके अंदर एक रिलीफ रैली दिखेगी, ठीक है। और फिर 2024 में तो आपको पता है bitcoin की हाल्विंग है, और भी मज़ा आने वाला है हाल्विंग के बाद। और फिर 2025 एक ऐसा ईयर हो सकता है जहाँ पे आपको और भी बढ़िया रिटर्न। तो एक तरह से आप इस डेटा से ये समझ सकते हो कि अगले तीन साल पैसा कमाने के साल है। 2022 में ज़रूर पैसा गवाया, लेकिन अगले तीन साल, अगले दो साल बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा। मौका देगा मार्केट तो छोड़िएगा मत, बिल्कुल भी मत छोड़िएगा। जितना गवाया है वापस रिकवर भी करना है, है ना। जिन लोगों के पोर्टफोलियो सभी के नेगेटिव में चल रहे हैं, बहुत सारे लोगों के क्वेश्चन आते हैं कि सर हमारा पोर्टफोलियो नेगेटिव में चल रहा है, हमारे इतना नेगेटिव में चल रहा है, तो मैं उनके लिए यही कहूँगा, जहाँ एक साल आपने इतना नेगेटिव वाला देख लिया तो भैया अगले अगला जो टाइम आने वाला है वो अपना टाइम होगा। बस थोड़ा सा पेशेंस, थोड़ा सा वेट आप और दिखाएंगे तो डेफिनेटली यही मार्केट आपको रिकवर भी करके देगा, रिकवरी के साथ साथ प्रॉफिट भी बना के देगा। तो अगले तीन साल पैसा बनाने के साल हैं, पैसा गंवाने के नहीं। मेरे हिसाब से अगर हम इस डेटा को देखें तो, इस डेटा के हिसाब से भी नहीं बोल रहा हूँ क्योंकि bitcoin को जितना गिरना था वो इस साल गिर चुका है, थोड़ा सा और गिर सकता है, ठीक है। और ज़्यादा आप ये मत सोचिएगा कि bitcoin एक हज़ार डॉलर हो जाएगा या सौ डॉलर हो जाएगा, तो वो शायद चीज़ आपको देखने को ना मिले, लेकिन 2023 से अपना टाइम स्टार्ट होने वाला है। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो वो हम बात करेंगे नसीम निकोलस तालेब के बारे में। जी हाँ, ब्लैक स्वैन के बारे में आपने ज़रूर सुना होगा, ब्लैक स्वैन के ऑथर हैं और क्रिप्टो को लेके कुछ ट्वीट आया है इनका। क्या ट्वीट आया वो भी देखना बहुत ज़रूरी है। कहीं ना कहीं आजकल अगर जो क्रिप्टो को लेके ट्वीट्स आ रहे हैं वो बेहद ज़रूरी है ऐसे टाइम के अंदर, क्योंकि अभी रिसेंटली आपको पता है चेतन भगत जी ने भी जो है क्रिप्टो को डेड करार दिया था। तो ये इनका चार दिन पहले का एक ट्वीट है, अगर आप देखो, not all dimwits do crypto but all crypto people are dimwits. तो कहीं ना कहीं एक तरह से आ, क्रिप्टो वालों को आप यूँ समझ लीजिए कि मतलब यूँ समझ लीजिए फूल, स्टूपिड, है ना, एक तरह से मूर्ख जो है क्रिप्टो वालों को यहाँ पे जो है समझा जा रहा है इनकी तरफ से। And not all dimwits do crypto but all crypto people are dimwits, that is dumb in a special way. तो एक तरह से क्रिप्टो को लेके ट्वीट आया और तो कुछ इस तरह के जो स्टेटमेंट हैं वो नसीम निकोलस तालेब की तरफ से भी क्रिप्टो को लेके देखने को हमको मिले हैं पिछले कुछ दिन के अंदर।
नेक्स्ट हम बात करेंगे Volt Inu coin के बारे में। Volt Inu अगर आप देखो, ये एक ऐसा क्रिप्टो कॉइन है जो मार्केट के अंदर अब वेल्स की भी लिस्ट में आने लग गया। मतलब वेल्स भी एक्यूमुलेशन कर रही हैं। वेल्स की लिस्ट में जब कॉइन आना शुरू हो जाए ना, तो फिर एक्यूमुलेशन भी स्टार्ट हो जाता है। वेल्स जिस जिस कॉइन को पकड़ लें तो फिर वो उसको आसमान पे भी पहुंचा देती हैं। Volt Volt Inu one of the most used smart contract. अगर मोस्ट यूज स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट की अगर हम बात करें अमंग 1000 BSC Wales के अंदर, तो Volt Inu रहा है पिछले 24 घंटे के अंदर। जी हाँ, 1000 BSC Binance Smart Chain की जो वेल्स हैं, अब Volt Inu भी जो है Binance स्मार्ट चेन की वेल्स जो हैं उनकी लिस्ट में आने लग गया है। नेक्स्ट हम बात करेंगे नियो को लेके। जी हाँ, Neo coin, Neo smart, Neo blockchain and the Neo mainnet will be upgraded to the latest version of Neo CLI V three point five point zero on twenty six of December. एक तरह से आप समझ लीजिए मेनेट अपग्रेड होने वाला है नियो का। अपग्रेड अपग्रेशन जब भी होता है, अब जो अपग्रेडेशन होते हैं वो कहीं ना कहीं अच्छे होते हैं और कॉइन के लिए ज़रूरी भी हैं कॉइन की। और अब जो है नियो का हमको देखने को मिलेगा ट्वेंटी सिक्स, तो यानी कल जो है इसका अपग्रेड होने वाला है। नियो मैनेट का जो एक अपग्रेड है वो हमको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे कि टॉप फाइव जो टॉप की कुछ टेन cryptocurrency से हमने मॉर्निंग में भी बात की थी कि जो गूगल होती हैं सबसे ज़्यादा, मतलब जो गूगल पे सबसे ज़्यादा सर्च होती हैं, चाहे आप देखो crypto currencies world wide in 2022, मतलब अगर आप वर्ल्ड वाइड अगर हम बात करें 2022 में जो सबसे ज़्यादा गूगल के ऊपर सर्च हुई हैं उसमें सेकंड नंबर पे आता है bitcoin. सेकंड नंबर पे मीन्स यूएस के मंथली सर्चेज हैं और ग्लोबली मंथली सर्च की बात करें तो यहाँ पे अगर आप देखोगे bitcoin के बाद shiba inu ने झंडे गाड़ रखे हैं। मतलब आप खुद इसी से अंदाज़ा लगा सकते हो कि 2022 में भी shiba inu ने झंडे गाड़े, 2021 में भी झंडे गाड़ के आया है shiba inu. ठीक है, प्राइस इंक्रीज नहीं हुआ, मार्केट नहीं बढ़ा, नो डाउट रिटर्न हमको नहीं मिला, लेकिन ये जो नंबर बता रहा है, ये जो डेटा बता रहा है ना, ये अपने आप में काफ़ी है। Shiba Inu सेकंड है यूएस में भी और वर्ल्ड में भी सेकंड नंबर के ऊपर। bitcoin के बाद अगर कोई कॉइन मार्केट में आता है तो वो Shiba Inu है। लास्ट एंड फाइनल अपडेट है राका को लेकर। Raka has partner with Read on Me three. तो राका भी बैक टू बैक जो पार्टनरशिप्स है वो कर रहा है और जो कि अच्छी बात है। जिस तरह बिटगर्ट की हो रही है उसी तरह राका की भी हो रही है। तो आज की इस वीडियो करते हैं यहीं पे एंड। वीडियो पसंद आया लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। कोई क्वेश्चन तो पूछ सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन Twitter टेलीग्राम के लिंक है, ज्वाइन जरूर कर लेना, वहां आपको सभी अपडेट मिलते रहते हैं। तो आज की इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।